वन्देश्री प्रहुसत्गुरुम् गुननिधिन सभध्यकल्पद्रुमं मन्दानाम शरणं शरण्यममलं नाथन्पलाधाश्वें। यत्सत्तावशजे नस्थावरभवो देहसुचेश्टान्विताह सोयं वो विदधातु वान्चितफलं मानेक्यकल्पद्रुमं। इन शब्दों में प्रहु महाराज के चरणों में अनन्त कोटी प्रणाम अर्पित करते हुए। आज इस पौश पॉर्णिमा के भावन अवसर पर आप सभी सद्भक्तों को संभोरित करते हुए। मुझे अतीव प्रसंदता की अनुदूति हो रही है। आज से 15-20 वर्षपूर। हमको किसी को पत्र लिखना होता था। तो हम क्या करते थे पहले पोस्ट आफिस में जाके वह इन लाइन लेटर या वह लिफाफा वह खरीद के लाटे थे पोस्ट कार्ड वगएरा करीद के लाटे फिर पोस्ट का डिबा लाल वाला वो कहां ढूलते हुए गए वहां गए वहां जाके वो डिबे में लेटर दाला तो आठ दिन के बार वो लेटर जाके पत्र जाके पहुंशता है। तो का मैं हमको वह वह एक्षे तरह को पड़ता है तो क्या करना पर दो यहां से पर छे में व olan वहां से बस में बइटके हैजराबाद में उतर के और से बस में में भाटतीट में बाटती मैं अप्टके अठयोड़ा पिर थीचोंप झाने के सल्था कोई चीज कुछ भी खरीन एक फ्रिशर कुकर भी बर्दं भी लेना पर दो आधागा तो इस तरह से पैसे भेजने हैं किसी को मान लिए पैसे भेजने हैं तो पैसे भेजने हैं मान लिए 10,000 रुपए किसी को देने पूने में तो क्या करना पड़ता था पहले नोट गिनो नोट गिनके उसको ठूक लगा के गिनो गिनके जो है उसको रबर बैंड लगा उसको जो है अंदर पैं अब क्या है अब काल परिवर्तित हो गया जमाना बढ़ा अब कैसे है आपको दस अजार रुपए भेजने है किसी को फोन उठाया फोन पे किया टिंग टिंग क्या हुआ कि आपको एक यदि साले करीदनी है इक अरे वरतन खरीदना है एक़ अरा शर्ण खरीदना है यह वस्तु खरीदनी है तो क्या करते हैं Allah click वहाँ जाके अपने वस्तु को पसंकिया टिंग टॉपन लोग ईश्रे दिन वस्तु जो है आपके घर कि उपर आप practitioner का किसी को पत्र भेजना है तो क्या वाट सेट इमेज एक बटन दबा दिया पत्र पहुंच तो आजकल कैसा हो गया हर चीज में शौटकट है हर चीज में शौटकट है लंबा प्रोसीजर जो है उसको हमने छोड़ शौटकट बिल्कुल ततका तुरंद हो जाना चाहिए तो एक सद्भक्त ने पूछा कि महराजी हर चीज के अंदर प्रगति हो रही है विभार में हर क्षेत्र में प्रगति हो रही है पहले हमको दिल्ली जाना होता था तो तीन दिन रेल में सफर करते थे अब हवाई जाज में बैटके जाते हैं दो हंटे में पहुंच जाते हैं तो हर क्षेत्र के अंदर तरक्की हो रही है अध्यात्म के अंदर ऐसा कोई शौटकट नहीं है क्या कि हमको तक्काल इश्वर की प्र कि उसका उप्तर आज दे देना चाहिए ऐसा है कि जब हर क्षेत्र में प्रगति हो रही है कि इंस्टेंट रिजल्ट मिल रहा है तो अध्यात्म में मिलना चाहिए क्यों नहीं मिलना चाहिए तो इसक आश इंच्टर और देखा उना कि इता निकाल के देख्ड़ जेता घ्रिता निकाल के दुए थे सब्सक्तितन के उसके Characterे क्रुत युग में किसी को सिद्धि प्राप्त करना होती थी प्रमात्मा को प्राप्त करना होता था मोक्षा प्राप्त करना होता तो क्या करते थे विश्नु का ध्यान करते हैं करते थे भी कि और त्रेता यूग के अंदर क्याै यxis लिवेन है और रिधान ये सारे बाकर परिश्न को ऊठोच कि प्राप्ति आनंद की प्राप्ति सुचन फार्स प्राप्ति सेवा किसकी सेवा तो इश्वर की सेवा परमात्मा की सेवा श्री कृष्ण की सेवा से फ़ल प्राप्त अब इसा है कि श्रीमत भागवत में इस विशेपर विस्तार से विवेचन हुआ है विशेशकर ग्यारहवे सकंद में भगवान जो है वो उद्धव को उपदेश देते हैं और वहां भगवान ने बड़ी सुन्दर बात कही है भगवान कहते है तो भगवान ने रास्ता वहां क्या बताया जो कुछ है जो कुछ दिखाई देता है और जो कुछ नहीं दिखाई देता वो सब क्या है वो सब ब्रह्म से परमात्ma से परीपूर्ण है ऐसा जानकर ऐसा देख कर परिपश्च्य अच्छी तरह से भ़िभाती इसको जानकर इसको देखकर व्यक्ति क्या हो जाता है सर्वतो मुक्त संशया सारे संशय जो है उसके सारे भ्रम्ज उसके सारे गुख उनसे वो मुक्त हो जाता है याने क्या अंतर कहा उसको आनंद की प्राप्ति हो जाता है और उसके बाद भगवान ने 19. श्लोक में बड़ा सुंदर कहा अयम ही सर्वकल्पानाम सद्धी चीनो मतो ममा मद्भावस सर्वभूतेशु मनो वाक्कायव रित्ति भी भगवार यहां कह रहे हैं अयम ही सर्वकल्पानाम जितने उपाय है मुझको प्राप्त करने के मुझको प्राप्त करने के जितने उपाय है उन सब में सद्रीची नहां सद्रीची नहीं क्या सर्वश्रेश्ट सर्वश्रेश्ट ऐसा उपाय मेरे मत से मतो ममा मेरे मत से मेरे प्राप्थ करना है वह स्वएम अपनी प्राप्ति का मार्ड़ बता जरकें माली यह बताए इनसे पूछा यह एकमार बताएं उनसे पूछा वह एकमार अलग-अलग रोग अलग-अलग रास्ते बताएं जिसको हमको जाके मिलना है जिसको प्राप्त करना है उसी से पूछा प्लीज सेंड योर्लोकेशन वाट्सेप के अंदर गूगल मैप में वो क्या कर देता है अपना लोकेशन भेज़ देता है तो अब इसमें भरोसे लायक कौन सा है इसका मत है उसका मत है उसका मत है उसका मत भरोसे लायक है जिस व्यक्ति से हमको मिलना है उसने जो लोकेशन भेजा है गूगल मैप के उपर वही भरोसे मंद उपाय है तो यहां भगवान का मतो ममा मेरा मत है बाकी के लोगों का मत क्या हो जाता गवन हो जाता यहां परमात्मा का मत क्या है क्या है क्योंकि उन्हीं को प्राप्ट करना है उन्हीं को प्राप्ट करना है इसलिए उनका जो मत है वो सर्वश्रेष्ट है से तुम आसानी से पहुंच जाओगे मुश्तर कौन सा मत भावह सर्वभूतेशू मनों वाक्काय वृत्ति भी ही मन से वानी से काया से वृत्ति से मत भावह मेरे भाव का भजन करो मैं मत भान करनी है परमात्मा की सर्वभूतेशू उनकी भावना कहा करनी है सर्वभूतेशू सभी भूतों में परार्थों में जडचेतन वेसे उन सभी में परमात्मा की भावना करना ये जो है सबसे सरल सबसे आसान इंस्टेंट उपाई टिंग टिंग बस पहुर के परवात्मा इसमें इनी श्रोकों का भाष्य करते हुए या इस तरह से और या वाचा मने सर्वभूती भगवत भजनर रहा है सर्वरूपे हास्री प्रभू जान किस नेका वराश्री काamasana सेजने 1 साधन नहीं कि है की मुख्यत्र ist त्राव यह जो सारण है मुख्य्रूप शेऊथ ये श्रेश्ट है भक्त सद्व्यान जानती जो सद्व्यान भक्त है वो इस बात को अच्छी तरह से जाती है भ्रह्म प्राप्ति जे परम कारण अब ऐसा है कि किसी तो कि सिद्धी के लिए अनेक पर को प्राइब, जैसे मान लिए आपको भोजन पताना तो भोजन पताने के लिए कारण क्या-क्या, साधन क्या-क्या, भोजन जल कि रखता विए ना पानी देल शाइए और चाही है, प्रेष्द लिट अगनी सारा कुछ सजादी जीरा है मेथी है है दालचीनी है लवंग है इलाइची है केशर है और ही आपर भी है शक्कर है पानी है बर्तन है सब अगनी नहीं है तो बना सकते हैं क्या तो परमकारण कि हेटी एक सुगम साधन सुगम याने क्या इजी शॉर्टकट आपको दसदार रुपई देने थे किसी को आप बस में बढ़के ट्रेंग में बढ़के जाते थे वहां जाके पोटली खोल के देटी आप क्या अपने फोन पे गूगल पे जी पे बेचे ना सुगम साधन मजरी मिश्च्य मानने दानन। मैं झाहिं मांता हूं डेवकी ची आट उद्धयवं कि कि सी बात को जब मिश्चय पूर्वक बठाते हैं तो हम क्या कहते हैं है आए इस शब्पत समझें कि बंदकिन आई कर देगद ने अब तो यहां फाइन इस इस भाइन के लिए शंका के लिए संशय के लिए कोई वुंजाय है मात कि कसम बहां कि कि इसलिए बहां कि देवकीच यहां नश्राइप और किसे कहते हैं उद्धवा उद्धव से तो सबसे सुगम उपाई जो है वो क्या है इंस्टंट परमात्मा को प्राप्त करने का तो सभी भूतों में मत भावा परमात्मा का भाव जो है उस अभी भूतों में होना चाहिए कि अब अब इसमें भी उतबेना शॉॉटकर्ट में अनिए प्रकार में अनेको प्रकार होते हैं जैसे आपको पैसे किसी को भेड़ने है तो आपrialive और सकते हैं यूगल पर सकते हैं जीसे कर सकते हैं ऑनलाइन ट्रांस फार पार हैं और एक और तरीकिया सकते हैं आप लिपकार्ट से सकते हैं से और सबस्वीगी तो यह सारे तरीक अनेक तरीकिए तो तो सब भूतों में परमात्मा को देखने का तरीके जो है हमारे यहां शास्त्र में तीन बताएगा कौन-कौन से एक है कि जगत में प्रभु को देखे जो जगत है न सारा इस जगत के अंदर प्रभु बैठा हुआ है या प्रभु बस रहा है प्रभु व्याप रहा है ऐसा मा यह एक तरीका है जैसे जगत अब इस जगत की अंदर प्रभु है प्रमात्मा है ब्रह्म है यह एक तरीका है दूसरा तरीका क्या दूसरा तरीका यह है कि यह भर्मात्मा है यह ब्रम्म है यह प्रभु है इसके अंदर जगत है इसके अंदर यह सारा जगत है ऐसा कहना और तीसरा हो पाए कौन सा ये जो जगत है यही परमात्मा करो इसके अंदर बाहर कुछ नहीं यही परमात्मा सुरूप है इस तरह से तीन भाव हो गए तीन तरीके हो शॉर्टकट के भी तीन तरीक अब उसमें इन तीनों तरीकों पर थोड़ा थोड़ा विचार करेंगे हैं पहला वाला क्या है कि जगत में प्रभु को देखना जगत में प्रभु को देखना जगत में जब आप प्रभु को देखते हैं तो आप जगत की सत्ता को स्वीकार करते हैं कि जगत नाम की वस्तु है एक जगत नाम की वस्तु है उस जगत नाम की वस्तु में प्रभु नाम की वस्तु है तो यहां क्या हो गया द्वाइत आ गया यहां दो वस्तु यह हो गया ज्द्र शृत्री का विरोध हो गया वार स्थेंट। और दूसरा नहीं कि तो प्रभु को थे इंदर आपने प्रभु को बिठाए थो गया तो गया तो प्रभु तो इसलिए जो है यह वाला जो रास्ता है यह कुछ गड़बड यह ठीक नहीं है गूगल पे से पैसे जल्दी जाते नहीं हो अटक जाते हैं तो यह वाला प्रभु में जगत को देखना प्रभु है उस प्रभु के अंदर एक जगत है यहां क्या हो गया यहां भी वही बात हो गया यहां आपने फिर उनहां जगत की सत्ता को स्विकार किया जगत की सत्ता को स्विकार किया प्रभु तो ही है उस प्रभु के अंदर प्रम्म के अंदर जगत है तो फिर क्या हो गया फिर महां पहीत आगया और दुखक का कारण है अंतताइसा नियम है तो क्या हुआ ये वाला रास्टा भी थोड़ासा गड़ बढ़ है अलाकी शॉर्टकट है उसके अंदर अब तीसरा कुंसा तीसरा ये है जगत जो है जिसको मैं जगत कह रहा थ जिसको मैं जगत समझ रहा था वो जगत न होते हुए वो प्रभु है तो इसमें क्या हो गया इसमें जगत की जो सत्ता है उसका निराकरण हो गया जगत की सत्ता का निराकरण हो गया प्रभु की सत्ता जो है वो जैसे के वैसे बनी रही वहां क्या है वहां अदवईत है जिसक गुशे को मैं यगत समझ रहा हूं इसकोध मांगल की अंदर पिसला है यह वम सर्वस्रेश झौ माना गया है इस बात के लिए शुर्ति ने तीन उड़ारन देकर ये बात समझे शुर्ति ने वेरो ने तीन उड़ारन दिये और तीन उड़ारन देकर इस बात को समझाया है पीता में भी भगवान ने कहा वासुदेवस सर्वमिती समहात्मा सुदुर्लभ हा है वासुदेवस सरवम जो कुछ है वो सब क्या है पैसा। तो तो शुरती ने तीन उदारन देकर जगत वह फरमात्मरूप है जिसको तूम जगत रहे हो वो वास्तों में परमात्मा है इस बात के लिए इस बात को सिध्ध करने के लिए शुरुति ने तीन उदारन दिये हैं कौन-कौन से एक तो सोने का उदारन दिया दूसरा कौन सा दिया लोहे का उदारन दिया तीसरा कौन सा दिया मिट्टी का उदारन दिया तीन उदारन दिय यथा सौम एकेन मृत्पिंडेन सर्वं रिण्मयं विद्न्यातं स्याद वाचारं बनं विकारो नामधेयं मृत्य केत्य वसत्यं पहले उदारों क्या दिया तो मिर्टी का उदार दिया यथा जिस प्रकार हे सोम हे शिष्च्य हे पुत्र एकेन मृत्पिंडेन सर्वं रिण्मयं विद्न्यातं स्याद एक मिठ्टी को जान लेने से एक मिठ्टी को जान लेने से मिठ्टी के जितने पदार्त है वो सारे क्या हो जाते हैं विद्न्यातं वो सारे जाने हुए हो जाते हैं और बाकी के सारे जो नाम है उनके वाचारं ब गान बजु सब जाने हुए हैं को अगर जान लिया तो लिएक जितने सारसे जाने हुए होते हैं दूसरा उदानशुत ने क्या लिया यथा सौम्य एकेन लोह मनिना सर्वं लोह मयं विद्ञातम स्याथ वाचारं मनं विखारो नावजेम लोह मित्पे वसत्यम एक लोहे को हमने जान लिया ठीक है यह घड़ी यह घड़ी क्या है इस तील है इसका बेल्ट है कैने स्टील लोह है गाल एक लोहे की वस्तू को हमने जान लिया लोहे की जितनी वस्त्यम वपनून है वो सब क्या हो जाती है वो सब जान वे और जया कि उसी तरह से सुवर्न है एक सुवर्न अंगूठी नियुक्य तुमा तो THला है इसके अंदर सोना है इस ख़त्यों में तत्व क्या है सोना है इस सोने को हमने ठोक ठोक के ठोक ठोक के इसकी माला बना दी तो माला बन गई विकार हो गया उसके अंदर वो क्या है नाम है वास्तविक तत्व क्या है सोना है तो ब्यगत की जितनी मस्तुय है वो सब क्या है नाम रूपात्मत है इसका नाम क्या है इसका नाम लिखा जाता है कहीं इसमें अफिशियल कागतवों में नाम क्या लिखते हैं धतक लेशर्मा मघर हम इसको रहे बुलन जैह जो है इसका नाम लैट मि इसरमा है या द्रत्तु है मैं कॉण सा यह यह नहीं है वो भी बदलने वाले है तुम्हारी पत्मी तुमको क्या नाम से बुलाती है इस तो ऐसा है नाम वो बदलने वाला, रूप भी बदलने वाला, रूप बदलने वाला, रूप बदलने वाला इसका प्रमान क्या, गत परणिमा को आपने मुझे को देखा, गत परणिमा को, देखा, आप देख रहे हैं, बदल गया क्या ने, बदल गया, रूप बदल गया, रूप बदल गया, ना णाम और रूप बदलने वाले हैं जो वस्तु बदलने वाली है वो कभी भी मस्तिय नहीं हुए जो वस्तु बदलने वाली वो कभी सत्य जैने नहीं वाली सुका जो अरिष्ठान है जिस मेस्टु के उपर नाम रूप दिके हुए वह वस्तु कभी नहीं बदलती वह कौसी है वह उसक्ता है वह चैतन्य है वो सफूर्ती है वह आनंद है सचिदाने जिसको कहते हैं परब्रम्न परमात्मा घ्चाश को कहते हैं वह वस्तु बदलती रही है नाम रूप बदलते रहे हैं इसलिए भगवान ने गीता में कहा कि बत्त परतरम नान्यत किंचिदस्तिधन अंजय मैसर रमिदम प्रोतम सूत्रे मनिगनाईव जिस प्रकार रहे माला के अंदर धागा पिरोया हुआ होता है उस तरह से सारे भूतों के कि अंदर रूर की माला सुनु की माला उसके अंदर धागा होता एक उसके अंदर आश्यॉ फिरमान क्या है प्रमाण कि माला है माला है वो इस बात का प्रमाणी दाहएं कि उसकी अंदर एक हाघा वो नहुता तो वह माला भी तो इस लिए जो सरववरमात्म जो बात काही गई है वो ऐसी वे बद केते हैं किसी मधा कैते हैं और किसी को शेर कैते हैं किसी को पुरुष काहते हैं किसी बालक कहते हैं वास्ट्व में उनकी अंदर जो अस्तित्व है वो प्रमात्मा का स्वरूप है देखिए संसार की सभी वस्तू के मूरें कि इतनी वह सुंधिक संसार की जितनी वास्थ में अनुटपन्व स्थ है कि आफ जानतें अफ जिसको आफ़्िद नहीं कर सकते ति जिसको हम्फ बना नहीं सकते हैं आपनों सब रोटी खाते हैं रोटी एक आदमी खाते हैं रोटी खाते हैं रोटी खाते हैं रोटी को आप बना सकते हैं रोटी को आप बना सकते हैं रोटी को आप बना सकते हैं रोटी किस से बनती है आते से आठे को आप बना सकते हैं आठा बना सकते हैं तो यह हूं यह उसे आड़ा बनता यह जमारी उसको बना सकते हैं उसको बना सकते हैं तो इनित में लगने वाली जो मिट्टी है मिट्टी का manufacturing आप कर सकते हैं क्या को कपड़ा कपड़ा आप बना सकते किसे धागे से बनता है भागा भी आप बना सकते हैं भागा आप बना सकते हैं मत्डा जिस कपास से बनता है उस कपास को आप बना सकते हैं कि इतनी बड़ी-बड़ी बड़ी इसने वह रहना नेमंड और पता नहीं क्या कि कि यच्चा कि सब्हूतानाम बीजं कि इन सारी वस्त्वों का बीज अहम मैं हूं इस सारी वस्त्वों यह नहीं होता उस बीज से सारी अब देख हूं है यह हुँ कहां से उतकनいたवा मिट्टी कहां से पन्हें प्रित्वी सी अपन सेुट्पनु a शार से जाते हैं तो परमात्मा जाते जो है प्रत्यम्स का बूंर प्रत्यक शुका कि बीज जो है और आ अधान टोग यहां टक बात समझों से यह आगे हैँ अब यह जो है जब हम प्रक्श से पैदा होते हैं से टो इसका मतलब क्या अगर्म परमात्मा को हमने बीज माना परमात्मा को हमने बीज माना संसार को व्रिक्ष माना तो परमात्मा कहां से उत्मन हुआ औह तो हैं देखे बीस देखे मिज चुछ बन गेया कि आर्प करने भीजीट की ऊत्मा हुआ ही में की परमात्मा जगत से उत्पन हुआ है जो कि समीचीन लए परमात्मा उत्पना करें का परसद्0 कीतुट पर्मात्मा उत्पन हा अगर अगर हमने का वोधन नौह तो फिर वह परमात्मा नहीं हुआ है अगर मैंने कहा परमात्मा उत्पन हुआ तो क्या हुआ वो परमात्मा ही में वह आम ही जो इसका कैसा समाध्दान भी भगवान स्वेम बताते हैं विजम माम सर्वभूताना विधिपार्थ सनातनम आद मैं विज हूं कि संसार का सर्वभूतों का मैं वीज हूं किन्तु मैं कैसा हूँ तो सनातन बीज हो और क्या अव्यय बीज हो अव्यय बीज और सनातन बीज सनातन बीज याने क्या सनातन बीज याने जो पहले से ही है सनातन शब्दकार्थ क्या जो पहले से है जिसकी उत्पत्ति का किसी को कोई पता नहीं है जिसकी उत्पत्ति को किसी ने जाना नहीं जिसकी उत्पत्ति को किसी ने देखा नहीं जिसकी उत्पत्ति को किसी ने समझा नहीं ऐसी वस्तु को हम सनातन कहते हैं सनातन कहते हैं सनातन बीज है और सनातन पीज होने के किरण यह जो बाकी के जो पीज है जो पीज से व्रिच्ष और व्रिच्ष से बनते हैं आयसा पीज नहीं है परमात्मा परमात्मा कैसा बीज है वह सनातन बीज अ धिय audio online वहां से इस सारे जगत की उत्पन निकलता है जब कोई बीज हम वहते हैं वास्टा में होता क्या है वह बीज नश्ट होके उसके अंदर से अंकुर निकलता है करेक्ट है वह पार्मात्म ह्न नश्ट होने के बाद उसमें से अंकुर होता है तो है कि थोड़ी सी बातों का ढहर नदर पड़ता है उसलिए भगवान कहते हैं गतिर भरता प्रभुषाक्श्री निवास श्यर्नम्सुर्डग बड़ाफप्र लेस्थानं फिधान भी जम अव्यय ने यह इसा भी गए अव्य आप यह सकूष नहीं होतां जो कम नहीं होता जो नर्श्ट नहीं होता जिसका अपक्षा ही नहीं होता है कि एफ हो हेइट नहीं कि एक्तो और वे किसी उत्वन नहीं हुआ प्रभावह जगत की उत्पत्ति का स्थान प्रलाइया जगत जहां लीन होने वाला है यह बस्तुएं नक्त होकर जहां जाकर मिल जाती है ऐसा जो है स्थान जो है और निधानम बीजम अव्ययम मैं जो है ऐसा स्थान हूं यह समझने की बात देखिए हम लोग ऐसा समझते हैं कि जो है अध्यात्म बड़ा कठिन है अध्यात्म जो है बड़ा कठिन है बड़ा कठि क्थिन आध्यात्म से ज्यादा कथिन के अध्यात्म से ज्यादा कथिन गृत्री सल्सक्रीर के विटू यह घ्यादा कर लगजी नहीं है। किसके बारे में है पशूवां के बारा कि बारे में एद रेंजन के बारे में है और रंग देनएयिक वह Ihr Ar ع urban से का इसका गंए Savannah और कौन मैूंहां इसका बेटा कौन आप कि मालूं ए उसका बेटा किसी को मालूम है कृष्णदेवराय के बाप का नाम मालूम है नहीं मालूम हमको यह चे मालूम है शाजा और अब यह हमने अपनी गुट्टी में पी रखे कि वह गणिए किसी ने कहा इस देश का निर्मान मुगनों ने किया है देयार दी नेशन बिल्डर्स पहा है कि इसी बहुत बढ़े विजवाल यहीं हिस्ट्री हमने वह हमारे बारे में है क्या हमारा कोई संबन्द ने क्या उसकी बीवी मरी उसने करोड़ो रूपे खरकर करके पुक्ता बाला रहा मिलता वो लाने की नहीं है ऑस्ट्री से हमारा कोई तालोग हुआ श्रेलिया कहां है चाइना कहां है ताय्वान कहां है धी अत्नाम का क्या नि कर ये हमारा अपना शांत कमा अत्मा के बारे में तो ये असान हो अए वह असान वहां कौन सा है अपने बाहर मेरे पेट में दर्ध हो रहा है एक किसको मालू होता है मेरे सिरे में दर्द हो किस सब्सक्राइत को और सब्सक्राइब से तो यह यह आसा निंसे किसी को बताने कि कि आवश्क्ता थे ने गया उसी पहरद में और हो थे निया डर्ड में दर्ड हो न सी है तो कॉछ ौण promotional मत यूखे तू नहीं है आप बोर एब स्कासा की अपने बारे में जानना बहुत आसान थो दूसरों के बारे में जानना त्यम कि अंदर कि वो जो अन्यविशय है अन्यविशय है रॉकेट साइंस रॉकेट साइंस रॉकेट साइंस रॉकेट साइंस चंद्रमा पर जा रहे हैं ठीक है बहुत अच्छी बात है विज्ञान की प्रगेपी है बहुत अच्छी बात है वह वह मेरे बारे में है क्या है तो दूसरा वो सब आसन कहा जहां कि कितनी वीवियां थी कितनी मरी कितनी जिंदा बच्चिंदुमी के ऊपर ताघ मेल बना यह सारा आसान कि ओस औरंग जब लिए मन्दिर गिराए कितने हिंदुन को कट्डिया यह तरह जानना हाओ वैइस ने वारह में जानना मुश्किन है है और भगवान कहते हैं कि आदि में अंत में जिस अदेखे जिस वस्तु की आदी में जो होता है और अंत में जो होता है बीच में भी वही रहता है यह नहीं है जो वस्तु आदी में जो होती है अंत में जो होती है बीच में वही रहती है जैसे यह अंगूठी है यह अंगूठी बनने से पहले क्या था। अब बीज का जो काल है अंगूठी बनने के बाद और तोड़ने के पहले यह जो बीज का काल है उसके अंदर ये वस्तु क्या हो जाती है। कि सोना ही रहती है देखिए अंगूठी बनने से पहले यह सोना था अंगूठी तूटने के बार भी यह सोना रहेगा तो बीच का जो काल है जिसको हम अंगूठी का काल उस अंगूठी के काल में यह अंगूठी है क्या नहीं है वो सोना ही है अब जैसे जगत जो है आधि में परमात्म स्वरूप था अंत्य में प्रभव अप्रलयस्थानम निधानम वीजम अव्यम कहा बगवान में तो अंत्य में भी यह परमात्म स्वरूप होने समस्य आजाते हैं जगत को परमात्पस्वरूप मानने में एक समस्य जगत जो है वो विनाशशील है क्या है जगत की प्रत्येक वस्तु नश्ट हो रही है विनाशशील है और जगत की वस्तूओं के अंदर दुख्ष है जगत की वस्तूओं के अंदर दुख्ष है अब अगर हमने जगत को परमात्पस्वरूप माना तो उसके अंदर क्या हो गया उसके अंदर एक तो विनाशशील इता का दोश आगा यह जगत नटो रहा है तो परमात्मा भी जगत के अंदर दुख्ष है तो परमात्मा भी दु जाता है उसका निराकर शास्त ने इस प्रकार से किया है कि जगत जो नश्ट हो रहा है हम जो कहते हैं नश्ट हो रहा है नश्ट हो रहा है याने क्या हो रहा है नश्ट हो रहा है याने परिवर्तित हो रहा है अंतता कहां जाके परिवर्तित हो रहा हो उसकी अंतीम गती क्या ह फिर वो परमात्मरूप ही बन रहा है फिर वो परमात्मरूप ही बन रहा है तो हम जो कहते हैं कि जगत नश्ट हो रहा है नश्ट क्या हो रहा है उसका नाम और रूप नश्ट हो रहा है जगत की वस्तु का नाम और रूप नश्ट हो रहा है जगत जो है उसकी जो सत्ता है उस नश्ट हुई अब क्या माला है माला है माला नश्ट हुई अब क्या पाटली है पाटली नश्ट हुई अब क्या तूड़ा है तूड़ा नश्ट हुआ अब क्या है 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 इसको जला दिया हमने इसको जला दिया जलाने के बार किया राक है तो जगत की किसी भी वस्तु को उत्वन नहीं किया जा सकता जगत की किसी भी वस्तु को नश्त नहीं किया जा सकता ऐसा विज्ञान का नियम है मैं नहीं कह रहा हमारे आध्यात्म की बात तो हमने तो पहले लाकों करोडों साल पहल लक्षन किसका है विज्ञान की तुष्टी से नॉर केन नॉट बी इस वाक्यकार्थ पदार्थ को उत्पन्न नहीं किया जा सकता पदार्थ को नष्ट नहीं किया जा सकता आइसी कौन सी वस्तु है पदार्थ अगर ऐसा है तो लक्षन किसके ओपर घटित होता है परमात्मा ही ऐसा है जिसको उत्पन्न नहीं किया जा सकता जिसको नष्ट नहीं किया जा सकता वो परमात्मा है पदार्थ की अंदर भी वही लक्षन है कौन सा उत्पन्न नहीं किया जा सकता नष्ट नहीं किया हेसना इसलिए पडार्थ है परार्थ इसीक्वल टो परमादा इसलिए है कि जो दोनों दोष आये थे पहले वह्ला कुंछ साजय । अभी दुक होता है अभी दुख होता है ऑफिसको होता है किसको होता मनुष्य को या प्राणियों को जो दुख होता है उनके मन को होता है उनके मन को होता है हम यहां जो जगत या भूत या प्राणी जो कुछ भी करें वो परमात्मस वरूप है क्या करें कि यह जो है इनका जो आत्मस्वरूप है इनका जो सत्वरूप है इनका जो अस्तित्व है वो परमात्म पार मॉप्सान दुख किसको होता है दावन जो है वो शरीर के उपर शर्ट के उपर कि ड़न हिचाथ अथा अब दाग है शर्ट के उपर घुदा को अजमिया क्या थो शरीर के उपर भरifting डिना नहीं रा वह जो भी मुड़ है वह नाम रूक को कोई होता है जो होता है वह नाम रूप को होता है जैसे मेरे शच्ट के ऊपर बंडार खाने में मैं गया तो यह इसको मैं उतार के फेक सकता हूं जिसको मैं उतार करके फेख सकता हो तो कहने काताब पर यह कि कोई भी दोश जो है जितने भी दोश लगाने का प्रयाद्य करें एक कोई दोश टिकता नहीं हो जगत जो है वह परमात्मस्वरों पहले भी परमात्मात्मा प्रमान क्या तो शुरुति ने कहा सदे वसोम्य इदम अग्रे आसी सब इस जगत की उत्पत्र से पहले सथ रूप से परमात्माही विज्यमान थे और अंत में अंत में भी परमात्माही रहेंगे अंत में कौन रहेगा सारा जब कुछ नश्ठ हो जाएगा नश्ठे लोके विपरार्धा वसाने भाभूते श्वादि हूतम गतेशो व्यक्ते व्यक्तम कालवेगे न याथे भावान एक शिश्चते शेशसन्या भागवत मैं कहा यह कौन कहता यह की अब कहती हैं जब भगवान श्रीक यदो परार्दर पारार्धर जितनी है वो सारे जब नश्ट हो जाएंगे महाने भूतेशवाला नहें अधिश नशेशूल możemy हो साले भूत जो बहुत जो है आदि भूत के इंद्र है जब प्रविश्थर हो जाएंगे व्यक्ट, अव्यक्त अम कालस देगे और और यह सारा जो कुछ व्यक्त दिखाई दे रहा है ज़ा है काल के प्रभाव से वह जब सारा अब्यक्त हो जाएगा भवान ये कहा शिश्य तेश, भवान आप जो है उस czas UP के वल आप ही बचे किस ने कहा देवकी ने कहा किस से कहा अगवान श्री कृत्न से कहा कब कहा उनके जन्म के समय कहा अब जन्म अब कहरें उनका जन्म नहीं है पुरुत्यू नहीं है नश्ट नहीं है जब उन्होंने आवदार धारन किया उस समय माता देवकी ने कहा कि भवान ये कहा हिश्य अन्त्य में वही है वासुदेवस सर्व मिति समहात्मा सुदूर्लभा भगवान सुएम कहते हैं देखिए उसके लिए प्रमान जो है भगवान के मुझे निए निए अहम आत्मा गुडाकेश सर्व भूताश अस्थितहा अहम आधिश्यम ध्यंच भूतानाम अन्तव वच बि स definis छाकर्ण भूता गुडे निवास करता हूँ सभी भूतों में वह रहता हूं शभी भूताश अचेस्थितहा और फिर क्या अहम आदिश्यम मध्यंच आदि में भी मही उन् कि मध्य में भी महीं हूं भूता नाम अंत ये बच और इन भूतों के अंत में कौन है एक जगत को परमात्मस्वरूप मानने में फिर एक शंका हो जगत को हम परमात्मस्वरूप मान लेंगे मगर एक और शंका उत्पन होती है वो शंका क्या है यहूं से यहूं उत्पन होता है जवारी से जवारी उत्पन होता है आम का भीज बोने से आम का व्रिक्षो होता है नारियल का भीज बोने से नारियल का व्रिक्षो होता है अब परमात्मा अगर जगत के भीज है तो वहां स यह सोचने की बात है शित्र विलीकों को दुष्ट लोग उंडे लोग के सचारेन विल्ट काले लोग औरे रोग ठिगने हो नंबे-डों पड़े लिखे बेपड़े लिखे अंग्रेज, जर्मन, जापानी, भारती, भारतियों में राजस्थानी, पंजाबी, हर्याणवी, गुजराती, बंगाली, मराथी, कारडी, तेल्गु, ब्राह्मन, चत्रिय, वैश, शुद्र, चित्र भी चित्र जेगन कैसे उत्पन हुआ यहां बीज जो है वह सचित आनद स्वरूप है और जगेट कैसा है विच्चीत्र जित्र है कुछ कॉंग्रेस के एक बीजेपी की है कुछ ब्यश्प की है कुछ एडियम की है कुछ टीर एस है सब अलग अलग नहीं है तो अलग अलग यह कैसे उत्मन हुआ तो अइसा है एक बड़ा सुन्दर उदारण शास्त्र में आया है योग वास्ष्ट में उदारण है वहां इस बाद का उत्तर भी आ गया है मयूरी का अंडा मौरनी जो आफ वाइट कलर का अंड़ का अंड़ अउस अंडे से जो पक्षी निकलता है उसके कितने रंग होते हैं है थे पूर्नी कांदा कुछ अंडे से अंडा है तो कैसा होता वह जैसे माधी के अंडे वाटे वह साँ होता है मगर वस्ष्ठम वुह कहते हैं योगवासिष्ठमें कि उस अंडे से जो मोर का बच्चा पैदा होता है उसके कितने रंग होते हैं उसी तरह से ये परमात्मा व्यद्य पे एक रूप है मगर उससे उत्पन होने वाला जगत वो विविद रूप का उत्पन होता है और इसलिए भगवान गीता में कहते हैं ऐरंडर अम्हां ना हम अशना मंटर आम अंग्य अधिया यह जो कुछ है सब मेरा ही रूप ही आह मुक्रतु हो हो कि इदने रोत यह आग है है वो सब मेरे रूप यहां नियका उदानद। अहम यहां जितने है स्वाधाओ के स्वाधा और पृत्र में चैनल तो स्वाधा का जो है वह किसका वाचा वाचा का है तो फिट्र का है तो श्रौत याग स्मार्त याग और पित्र याग याग यह तीनों प्र कार के यदि क्या है हम अउशन हम और यद्नियों में उपयुक्त होने वाले मंत्र क्या है वह मेरा ही स्वरूप है हमेवाज ने प्रयूक्त होने क्या है वह मेरा स्वरूप है ठीक है अहम अगनी ही और उस हविर द्रव्य को स्विकार करने वाली जो अगनी है उसको ग्रहन करने वाली जो अगनी है वो किसका स्वरूप है वो भी मेरा ही स्वरूप है और उस अगनी की अंदर डाली गई जो आहुती है जो वहां पर हुत हो जाती है वो हुत तोने वालता हुं उसको प्रज्वनित करता हूँ मंत्र बोलता हुं सारा आवगवाम। ब्रम्हार पनम ब्रह्म्हाव महटन वह नहीं तो श्यव कर मादिना वह सब कुछ जो है सब कुछ मेरा ही स्वरूप है ऐसा भगवान ने कि अने शानक अने इख खैनई भागवान ने इस दौब गीता के अंदर मेरा स्वरूप है इसा बहसे बात notre अब हम जगत को किस द्रिश्टी से देखते हैं हम जगत को किस द्रिश्टी से देखते हैं हम जगत को जो है अपने भोग की वस्तु के द्रिश्टी से देखते हैं यह जगत क्या है यह मेरे भोग के लिए है यह मेरे भोग के लिए है इस द्रिश्टी से हम जगत को देखते है सघते कुछ लोग किया है जगत से भैखाते हैं कुछ लोग जो है इस जगत को दुख का रण मांते हैं व प्रकार से जगत को देखती है वास्तविक्ता क्या है ? वास्तविक्ता ये है कि ये जگठ जो है रहू परमात्मा का स्वरीट है. उसको उसी दृष्टी से देखना चाहूए. उसको उसी दृष्टी से दैखना चाहूए. यह क्या है ? यह shortest method है. कि परमात्मा को प्राप्त करने का शौर्टेस्ट मेठड़ सबसे आसान तत्काल जो है अगर आपको सिद्धी प्राप्त करनी है परमात्मा को प्राप्त करना है तो जगत को ब्रह्मरू रूप जानना जगत ही ब्रह्म है ऐसा मानना जो है यह सबसे आसान तरीक है फिर वापस है मगए आपके पास अगर उसका पिन नहीं कोन सा कि यह ने ग्या है है व जो चार डीजिट का होता ना आओ चार डीजित का पिन पिन होता वह फोन पे हैं आपके एकनट में बालेंस है सब कुछ है मगर आपको कुछ करना है कुछ भेजना है फिर खरीजना है वह पिन अगर नहीं मानूम तो फिर क्या हो जाएगा तो पिन कौन सा है वह पिन जो है वह प्रभु का नाम है कि यह चार अक्षर का पिन कौन सा श्री मा तो जब तक आप वह पिन नहीं रहेंगे उसके अंदर जगत को ब्रह्मरूप जाना के वाउट सफ है सब कुछ है मगर उसके साथ वह पिन होना जाए पिन तो पिन घर है तो फिर क्या खटा-खट शॉपिंग चल से पेन अगर भूर गए पेन अगर भूर गए तो फिर क्या फिर सारा मामला घर्ब हो जाता हैं इस लिए जो है आज के इस ओश पोर्णिवा के हउसर पर दो जगत परमात्मा को प्राप्त करने का सुगम सरल इंस्टंट उपाय है क्या तो उसका उत्तर क्या है उसका उपाय क्या है वो उपाय कौन सा है तो जगत को परमात्मा सुरूग मानना यह उपाय है अब वो जो मानने की प्रक्रिया है उसकी अंदर उपयोगत होने माला पिन कौन सा तो वो परमात्मा का इस पिन का उपयोग करते हुए उस आप का उपयोग करते हुए अगर आपने ठीक तरीके से बटन दबा दिये तो इंस्टंटली जैसे आपको लिपकार्द एमेजॉन वाट्सेप गूगल पे पहना पे बोन पे वहां से जैसे आपकी कारे की सिद्धी होती है उस तरह से अध्यात्म में भी आपकी सिद्धी अवश्य होगी वह हो ऐसा आशीरवाद देते हुए आज के इस प्रवशन को यहां विराम देत झाल